गुड इवनिंग एवरीवन, मेरी आवाज़ आ रही है? हाँ ठीक है, सब ठीक चल रहा है? हाँ ठीक है, सब ठीक चल रहा है। चलो भाई, तो वंस अगेन आप सभी का स्वागत है let's crack SSC and railway पर। आज इस सेगमेंट में हम एक नए पेपर के साथ में आपके सामने उपस्थित हैं, प्रेजेंट हैं। आज फिर से एक नया पेपर है। ये पेपर आया है 3 अप्रैल 2021 में rrb ntpc में। खासियत यह है कि इस, इस पेपर के बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे सीजीएल में भी मिले हैं और सीएचएसएल में मिले हैं। लाइक इस पेपर से बहुत सारे क्वेश्चंस कॉमन हैं जो 2021 में पेपर हुए हैं, क्योंकि चूंकि 2021 के सारे पेपर्स की हम लोग डिटेल एनालिसिस कर रहे हैं, जो भी पेपर आते रहते हैं या जो भी पेपर चलते रहते हैं हम सभी के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसलिए मैं 2021 के पेपर के बारे में आपको बता दे रहा हूँ कि 2021 में जो पेपर हुए थे उसमें ये जो, जो पार्ट है ये रिपीट हुए हैं, इसके बहुत सारे क्वेश्चंस। चलो तो स्टार्ट करें क्या क्लास को, बताओ मुझे, सब लोग आ गए भाई? कमेंट एक बार मैं ओपन कर दूं, कमेंट दिख नहीं रहा है, छोटा छोटा दिख रहा है, इसको बड़ा कर देते हैं। ठीक है, तो खुरापाती बच्चा जुड़े हैं हमारे साथ में, जितेंद्र जुड़े हैं, आर्यन जुड़े हैं, सत्यनारायण रे जुड़े हैं, और कोई नहीं जुड़ा है क्या भाई? प्रियंका जुड़ चुकी है हमारे साथ में, कविता जुड़ चुकी है हमारे साथ में। हेलो प्रियंका, हेलो कविता, कैसे हो भाई? ओके चलो धीरे धीरे करके आते रहेंगे। तो ये जो पेपर है ये फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अनअकैडमी पर अगर आपको सब्सक्रिप्शंस लेने हैं, कभी कभी हम देखो एक बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर ये आप एमसीक्यू कराते रहते हैं, थ्योरी के लिए क्या करना है? तो भाई थ्योरी के लिए आपको फिर सब्सक्रिप्शन में जाना पड़ेगा। जो थ्योरी क्लासेस होती हैं वो सब्सक्रिप्शन पर होती हैं, मतलब अगर आप सब्सक्रिप्शन लेंगे तो उसमें आपको थ्योरी क्लासेस भी मिलेंगी, आपको डिटेल एनालिसिस मिलेगा, उसमें आपको डेली के डेली जो, जो भी प्लान्स होते हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्स रहता है, और आप कितने भी टीचर से पढ़ सकते हो, जितने चाहे जितने जीएस के टीचर से, चाहे जितने मैथ के टीचर से, चाहे जितने इंग्लिश के टीचर से, रीजनिंग के टीचर से, and so on. Weekly test होते हैं, लाइव क्लासेस होती हैं, ये सभी चीज़ें आपको मिलता है अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन में। और बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं है कि आपको लाखों रुपए देने हैं, <laughs> हज़ारों रुपए की बात है, और वो हज़ारों भी बहुत ज़्यादा नहीं है, सात हज़ार आठ सौ रुपये, जिसमें दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है, सेवन जीरो टू जीरो हो जाता है। और ये जो प्राइस है ये टू नाइन्टी थ्री रुपीज़ हो जाता है। वर्तमान में अभी ऑफर भी चल रहा है, इसमें चार महीने आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, आठ महीने दो साल पे, चार महीने एक साल पे। मेरा कोड अप्लाई करना है आपको, कोड क्या है? Yogendra, Y O G E N D R, this code you have to apply. ठीक, चलो तो क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पहला क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, आंसर दीजिए। सुश्री जुड़ चुके हैं हमारे साथ में, आप एप्पल गार्डन विजय राणा जी जुड़ चुके हैं, लगे रहो सर। और आलोक कुमार नड्डा जुड़े हैं, हेलो आलोक कुमार नंदा जी, नड्डा नहीं नंदा हैं ये। राजकुमारी कुशवाहा जुड़ी हैं, हेलो राजकुमारी कैसी हैं? ये सुश्री है, कोई बच्चा है। <laughs> आवेश वायसी जुड़े हैं, सचिन कुमार शर्मा जुड़े हैं, हेलो सचिन, हेलो आवेश, कैसे हैं भाई बताओ। भारतीय संविधान में शामिल 22 अनुसूची भाषाओं के अलावा किन दो अन्य भाषाओं को साहित्य अकादमी द्वारा मान्यता दी गई है? आपको मैं एक इंपॉर्टेंट चीज बताऊं, हिंट दे रहा हूं, शशि थरूर को जानते हो? भाई शशि थरूर जो इंग्लिश इंग्लिश बहुत बोलते हैं, बहुत तगड़े तगड़े वोकैब लेके आते हैं। शशि थरूर को लिए को एरा ऑफ डार्कनेस के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। और जानकारी के लिए आपको बता दूं कि एरा ऑफ डार्कनेस इंग्लिश में लिखी गई थी, मतलब साहित्य अकादमी पुरस्कार इंग्लिश कैटेगरी में भी दिया जाता है। तो इंग्लिश कैटेगरी तो मुझे एक ही जगह नजर आ रही है और वो है तीसरा, मतलब राजस्थानी और अंग्रेजी। तो एग्जामिनर आपको हिंट जरूर देता है, समझ रहा हूं, एग्जामिनर आपको हिंट जरूर देता है। हिंट मैंने भी आपको दी है, era of darkness Shashi Tharoor, Sahitya Akademi पुरस्कार दिया गया था। अब क्वेश्चन बनता है कि जो 22 अनुसूचित भाषाएं हैं इनका जिक्र किस अनुसूची में किया गया है? तो दोस्तों इनका जिक्र आठवीं अनुसूची में किया है। इनका जिक्र जो है वो आठवीं अनुसूची में किया, याद रखेंगे एट्थ शेड्यूल में इनका जिक्र किया गया है। भारतीय संविधान में शामिल 22 अनुसूचित भाषाओं के अलावा किन दो अन्य भाषाओं में शायद तो एक तो राजस्थानी हो गया, अंग्रेजी हो गया, और एट्थ शेड्यूल में 22 भाषाओं का जिक्र किया गया है। भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा है? भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है, बल्कि 12 जो है वो राज्य की भाषा है। भारत की राज्य की भाषा या लिखा पढ़ी की जो भाषा है वो कौन सी है? देवनागरी हिंदी। ठीक है, यूनियन की जो भाषा है वो है देवनागरी हिंदी। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? छठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? शेड्यूल्ड एरिया से संबंधित है, अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित है, और इन अनुसूचित क्षेत्रों में कुछ राज्य आते हैं। और ये जो राज्य हैं, इन राज्यों में एक ऐसा राज्य है इसमें से जो इसमें शामिल नहीं है। बस यही आपको बताना है कि वो राज्य कौन सा है जो इसमें शामिल नहीं है। ठीक है, आंसर तो हाँ, शशि थरूर के द्वारा जो है ग्रेट इंडियन नॉवेल लिखा गया है, पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर लिखा गया है, भाई हमें हिंदू लिखा गया है, एयर ऑफ डार्कनेस लिखा है, बैटल ऑफ बिलोंगिंग लिखा गया है। ये आशीष है, देखो इसने अपना नाम बदल लिया, खुरापाती बच्चा कर लिया नाम है।
तो क्या आंसर बनेगा? सुश्री सही आंसर दे रहे हैं, the right answer is Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh ही भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची द्वारा चीजों में शामिल नहीं है। तो कौन कौन से राज्य शामिल हैं इसमें? सबसे पहला है असम, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। असम, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। अभी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं, परसों नरसों के जो टेस्ट सेट था उसमें मैंने आपको बताया था कि इनमें से एक राज्य को the land of rolling hills कहा जाता है, लुढ़कते पहाड़ों का राज्य कहा जाता है, लुढ़कते पहाड़ों की भूमि कहा जाता है। और वो राज्य म्यांमार से जुड़ता हुआ राज्य कौन सा है? मिजोरम। तो मिजोरम को क्या कहते हैं? The land of rolling hills, rolling hills, ठीक है, याद रखेंगे सर। तो असम, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय चार राज्य हैं जो सिक्स शेड्यूल में आते हैं। अच्छा, इनकी इनकी जो सिक्स शेड्यूल में जो ऐड किए गए थे, एक कमेटी बनाई गई थी जिसका नाम था बारदुलाई कमेटी। क्या नाम था? बारदुलाई कमेटी। बारदुलाई, गोपीनाथ बारदुलाई पहले मुख्यमंत्री थे असम के। तो असम के जो पहले मुख्यमंत्री थे गोपीनाथ बारदुलाई, उन्हीं की कमेटी ने इसे जो है वो ऐड किया था। फोर्थ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट को इसमें जोड़ा था, ट्राइबल डोमिनेंट एरिया में जोड़ा था। निम्नलिखित में से कौन सा भूपरीक्षण उपग्रह है? भूपरीक्षण क्या होता है? क्या कहते हैं इसे? जियो ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट। एक सैटेलाइट होती है सबसे ऊपर, कहां पर होती है? एक सैटेलाइट होती है सबसे ऊपर, और एक सैटेलाइट होती है जो नीचे की तरफ सैटेलाइट होती है, है ना, जो सैटेलाइट नीचे की तरफ होती है, और यही सैटेलाइट नीचे के घरों से, एरिया से आपस में कनेक्टेड रहती है। तो कहने का मतलब है कि ये जो सैटेलाइट है इसे हम कहते हैं जियो ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, जो पृथ्वी के नजदीक होती है। तो इनमें से ऐसी कौन सी सैटेलाइट है जो जियो सैटेलाइट है, जियो ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, ये आपको बताना है। अब देखो यहाँ पे I N S A तो है नहीं, Saral is the right answer. Apple पहली कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, याद रखेंगे सभी लोग। एप्पल क्या है? पहली, भारत की पहली कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। और अगर हम सरल की बात करें तो ये कैसे कार्य करती है समझना, एक स्पेसिफिक टारगेट एरिया की ऑब्जर्वेशन के लिए सैटेलाइट लगाई जाती है। कोई एरिया बाढ़ प्रभावित एरिया है वहां पे लगा दिया गया, कहीं पे हिल एरिया है वहां पे लगा दिया गया। इससे क्या होगा, उस स्पेसिफिक एरिया की हमें जानकारी मिलती रहे। इसके अलावा इसमें क्या होता है, ट्रैकिंग स्टेशन होता है, रिसीविंग स्टेशन होता है, और इन्हीं दोनों के बीच में ये कार्य करता रहता है। तो इसे कहते हैं अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, और सरला भी इसी का एक उदाहरण है। भारत की पहली सैटेलाइट आर्यभट्ट है जो छोड़ी गई थी। कब छोड़ी गई थी? 19 अप्रैल 1975 को, 1975। और इसको छोड़ने के लिए रूस की रूस की सहायता ली गई थी। रूस ने इसे जो है वो वो किया था। और भारत के इसरो ने, भारत के जो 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 इसरो है उसने सबसे ज्यादा सैटेलाइट छोड़ने का भी रिकॉर्ड बनाया है, सबसे ज्यादा सैटेलाइट के साथ लॉन्च करने का रिकॉर्ड बनाया है। मलाला ने शरणार्थी लड़कियों के लिए कौन सी किताब लिखी है? शरणार्थी लड़कियों पर कौन सी किताब लिखी है? मलाला यूसुफजई वही है जिन्होंने कैलाश सत्यार्थी के साथ में शांति का नोबेल पुरस्कार जीता था। मलाला यूसुफजई की कहानी यह है कि ये इतनी फेमस इसलिए है क्योंकि अफगानिस्तान जो वर्तमान में तालिबान का कब्जा हो गया, यहाँ की, यहाँ से बिलोंग करती थी और उनके सर में गोली मार दी थी क्योंकि ये पढ़ने की जिद करती थी और बाकी लड़कियों, लड़कियों को प्रेरित करती थी पढ़ने के लिए। तो सर में गोली मारी थी सीधे सीधे। काफ़ी समय तक इनका उपचार हुआ अमेरिका में और फिर ये जिंदा हो गई, मतलब फिर से दोबारा से आ गई और तब भी आवाज़ उठाती नहीं, इसलिए फेमस हो गई। इन्होंने एक किताब लिखी है लड़कियों पर, इसका नाम है we are displaced. This is the name of the book, we are displaced. और भारत की तरफ से कैलाश सत्यार्थी बचपन बचाओ आंदोलन से जुड़े हुए हैं और तभी उसकी बात से ही जो है वो फेमस हुए कैलाश सत्यार्थी। आगे चलें तो ये वो किताब है जिसका नाम है Malala Yousafzai we are displaced, my stories from journey from refugee to around the world. निम्नलिखित में से कौन से कंप्यूटर के सीपीयू के दो घटक? चलो भाई, ड्रीम SSC, बहुत बढ़िया, सही बता रहे हो। जब टेररिस्ट ने पूछा कौन है मलाला तो उन्होंने बोली मैं हूं। अच्छा, <laughs> पूरी किताब पढ़ के बैठे हैं लड़के, हैं, राइट राइट राइट। तो आंसर आ रहा है, खुरापाती बच्चे ने डी आंसर दिया है, कविता ने डी आंसर दिया है, प्रियंका ने डी ए दिया है, सुरसुरी ने चौथा आंसर दिया है, शरणजीत कौर ने आंसर डी दिया है। द राइट आंसर डी आ रहा है, कंट्रोल यूनिट एंड एएलयू। तो कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, क्या कहते हैं इसे? अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। तो दो यूनिट है, एएलयू और एयू। ठीक है, आगे चलें। क्वेश्चन नंबर छह, इंटरनेट पर किसी कंप्यूटर को किसके द्वारा पहचाना जाता है? मुझे एक चीज बता दो बस कि इंटरनेट के पिता किसे कहते हैं? फादर ऑफ इंटरनेट बताओ भाई, बहुत बार मैंने बताया है, फादर ऑफ इंटरनेट किसे कहा जाता है? कितने बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, फादर ऑफ इंटरनेट किसे कहा जाता है? और दूसरी चीज ये है कि अगर किसी व्यक्ति के कंप्यूटर को हमें पहचानना है इंटरनेट पर कि वो कहां से, पता होता है ना, घर का पता, है ना। जैसे मान लीजिए आपके घर का पता है, सपोज दैट कुछ भी पता है कि दो बटे इक्कीस है ना, और पी ब्लॉक, ये मोहल्ला, ये कस्बा, ये शहर, इसी तरह कंप्यूटर का भी होता है। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं आईपी एड्रेस। इसी आईपी एड्रेस के थ्रू अपराधियों की पहचान की जाती है। अगर कोई साइबर क्राइम करता है तो साइबर क्राइम तक, अपराधी तक पहुँचने का एक तरी-, एक ही तरीका है आईपी एड्रेस। लेकिन समस्या क्या होती है, कभी-कभी लोग क्या करते हैं, अपने आईपी एड्रेस ही बदल लेते हैं। बहुत सारे वीपीएन ईपीएन के थ्रू आईपी एड्रेस बदल लेते हैं और फिर क्राइम करते हैं। फादर ऑफ इंटरनेट किसे कहते हैं? विंट, विंट सर्फ को कहते हैं, बिल्कुल सही है। विनी सर्फ को नहीं कहते, विंट सर्फ को कहते हैं भाई। The right answer is Vint Cerf. He is the father of computer, of internet. ठीक है, एक क्वेश्चन आप बता दो, पहला इंटरनेट एक्सप्लोरर, पहला जो है वो, आ, पहला इंटरनेट एक्सप्लोरर या फिर इंटरनेट ब्राउजर कौन सा था? पहला internet browser, first internet browser का नाम क्या था? फर्स्ट इंटरनेट ब्राउजर, इसका नाम क्या था? किसी का आंसर आया Oracle. Oracle not the right, right answer, Oracle is not the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा जल डमरू मध्य आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को जोड़ता है? ये वही है जो अमेरिका को रश-, अलास्का से जोड़ता है, रशिया से जोड़ता है। याद आ रहा है कुछ? है छोटी सी स्ट्रीट है, क्या कहते हैं इसे? पाक जलमग्र, जलमग्र हटा दो इसे, क्योंकि ये तो भारत और श्रीलंका का हो गया ना, इसे तो हमने क्या कर दिया, हटा दिया। वेरी इंपॉर्टेंट था हटाना, तो हटा दिया। अब वेरिंग बचा, नॉर्विन बचा और ब्यूटफोर्ट बचा। And the Bering is the right answer. Bering जलपोर्ट is the, Bering Strait is the right answer. Internet Explorer is wrong answer. World wide web, Yasmin कैसी हो? अभी दिन के बाद दिख रही हो क्लास में, पढ़ा करो बेटा। <laughs> Mozilla is not the right answer, किसी ने सही आंसर नहीं दिया है। तो ये है बेरिंग स्ट्रेट, रशिया और अमेरिका को जोड़ने वाला हिस्सा। और ये इस, ये अगर, अगर हम वैसी बात करें तो लैंड को भी जोड़ रहा है और महासागर को जोड़ रहा है। यहाँ पे नॉर्थ पैसिफिक और यहाँ पे आर्कटिक। 1600 से लेके 1700 की अवधि के धार्मिक शिक्षक मियां मीर किस राज्य से संबंधित थे? जिस राज्य से संबंधित थे, चलो बता देते हैं किस राज्य से संबंधित हैं मियां मीर।
हाँ था लेकिन अब नहीं है। खुराफाती बच्चा बता रहे हैं पंजाब, सुश्री बता रहे हैं उत्तर प्रदेश। अच्छा भाई, और बताओ, इन्होंने स्वर्ण मंदिर की पहली ब्रिक्स रखी थी। मनीष पटेल यूपी बता रहे हैं। अच्छा भाई बताओ यास्मीन, तुमको तो पता होगा। सोलह सौ सत्रह सौ के बीच में धार्मिक शिक्षक मियां मीर किस राज्य से संबंधित थे? ये वही मियां मीर हैं जिन्होंने स्वर्ण मंदिर की नींव रखी थी। Right answer is Punjab. So Punjab is the right answer. Punjab से ही बिलोंग करते हैं ये, नॉट उत्तर प्रदेश। शिक्षक स्वास्थ्य और ग्रामीण अंतर निर्भरता के क्षेत्र में अपार योगदान के लिए निम्नलिखित में से किस महान हस्ती को 2019 में देश के सर्वोच्च नागरिक भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? 2019 में किस किस को मिला? नानाजी देशमुख, प्रणब मुखर्जी और भूपेन हजारिका, इन्हीं तीन लोगों को मिला था। अब आपको यह सोचना है कि इनमें से समाज सेवक कौन है, ठीक है, इनमें से कौन से व्यक्ति समाज सेवा से संबंधित हैं, समाज सेवा से रिलेटेड हैं। प्रियंका कह रही नाइन्थ का ए होगा, नानाजी देशमुख। भूपेन हजारिका ब्रिज है, बिल्कुल सही है भाई। सुश्री ए बता रहे हैं, ड्रीम SSC ए बता रहे हैं। Right answer is Nanaji Deshmukh. तो नानाजी देशमुख, देखो सबसे पहले तो प्रणब मुखर्जी आप सबको पता है कि ये आ, किससे रिलेटेड थे, राष्ट्रपति थे भारत के, है ना। और इनको भी जो है पहले first become the prime minister, finance minister बने थे 1982 में। नानाजी देशमुख ये समाज सेवा को लिए दिया गया था। और ये किससे थे? संस्कृति थे, सिंगर थे, लिरिसिस्ट थे, म्यूजिशियन थे, फिल्म मेकर थे। Properly known as the bard of Brahmaputra, ठीक है। तो कहने मतलब है कि इन्हें किसमें दिया गया? इन्हें दिया गया सिंगर में, लिरिसिस्ट में, या फिर क्या कहते हैं म्यूजिक में दिया गया। ये समाज सेवा में दिए गए थे और ये जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन पब्लिक अफेयर में दिए गए थे। युवा बंगाल आंदोलन किसने शुरू किया? Who started the Yuva Bengal movement? Young Bengal movement भी कह सकते हैं। ईश्वरचंद विद्यासागर, वेरी इंपॉर्टेंट ईश्वरचंद विद्यासागर, इन्होंने क्या किया था?
विधवा पुनर्विवाह को लेके आंदोलन चलाया। और इंटरेस्टिंग चीज यह कि विधवा पुनर्विवाह का जो एक्ट था वो कब लिखा गया था बताओ जरा। 1856 में लिखा गया था। किसने लिखा था? लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड डलहौजी ने। लेकिन ये जो एक्ट है ये पारित हुआ था 1857 में। किसने पारित किया था? लॉर्ड बेंटिक ने, लॉर्ड बेंटिक ने। तो कभी भी पूछा जाए आपसे कि विधवा पुनर्विवाह का एक्ट जो है वो किसने लिखा था, तो लॉर्ड डलहौजी ने लिखा था। और पारित किसने किया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने पारित किया था। Sorry, Lord Canning, not Bentinck, it's Lord Canning, Lord Canning, जो अठारह सत्तावन क्रांति में पार्टिसिपेट किए थे। आगे चले भाई, अब वो कह रहे हैं कि भैया युवा बंगाल आंदोलन किसने चलाया था? हैरी हेनरी विवियन डेरिजियो ने चलाया था। रॉबर्ट क्लाइव, डेनिस, राजा राममोहन राय, पता ही है आपको, राजा राममोहन राय ने एक बहुत ही बड़े कॉलेज की स्थापना की थी। कोई बता पाएगा? बहुत बड़ा कॉलेज है दिल्ली का, मतलब इसमें अगर आपको एडमिशन लेना है तो 99 पॉइंट समथिंग इतना स्कोर चाहिए, समझ रहे हो? 99.57, 99.98 ये कट ऑफ होता है राजा राममोहन राय के द्वारा बनाए गए एक कॉलेज का। और इस कॉलेज का नाम क्या है? हाँ कैनिन है, मैंने कर दिया सही। जेएनयू नहीं, JNU is not the right answer. इस कॉलेज का नाम है the Hindu, the Hindu college. ये भी राजा राममोहन राय ने एक व्यक्ति की सहायता से भी आगे जाके क्वेश्चन आएगा तो आप बताएँगे। राजा राममोहन राय के बारे में एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि राजा राममोहन राय ने संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार का प्रकाशन शुरू किया था, मतलब उसमें रहे हैं वो। आ, सती प्रथा को लेके बड़ा योगदान है राजा राममोहन राय का, और भारतीय समाज के क्या कहते हैं पुनर्जागरण के इन्हें माता पिता भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, इनमें से किसने फरवरी 2021 में इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की? इटली के नए प्रधानमंत्री, आसान क्वेश्चन है, आंसर दो, सीधे सीधे आगे बढ़ो। Mario Monti, Matteo Renzi, Christian Lagarde या फिर मारियो ड्रैगी। क्रिस्टीन लेगार्डे तो ऐसी हटा सकते हो आप यार।
तो 11 का answer is Mario Draghi is the right D answer दिया, वेरी गुड। ये है मारियो ड्रागी जो कि इटली के क्या है, प्रधानमंत्री बने हैं। एमएसपी का पूर्ण रूप क्या है? परसों मैंने आपको बताया था कि एमएसपी किस कृषि पर, किस फसल पर कितनी एमएसपी मिलेगी ये तय करने के लिए एक समिति बनाई गई है, कमेटी बनाई गई है, जो ये तय करती है कि किस फसल पे कितनी एमएसपी दी जानी चाहिए। और ये जो एमएसपी इसका फुल फॉर्म क्या है? Maximum support price, maximum sale price, minimum stock price, minimum support price. तो मैक्सिमम नहीं रहेगा, मिनिमम रहेगा। मिनिमम पे जाना है, मैक्सिमम पे नहीं जाना है। तो minimum support price the right answer. तो अगर हम एमएसपी की बात करें, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यही इसका फुल फॉर्म होता है। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? चौथा। और जो कमीशन ये तय करती है कि कितना एमएसपी होना चाहिए, उस कमीशन का नाम है commission for agriculture cost and price, CACP. Commission for agriculture cost and price, CACP, ये वो कमीशन है जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस तय करती है। संघाई त्योहार भारत के इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? The Sangai festival is celebrated in which of the following state of India? Tripura, Manipur, Mizoram या फिर नागालैंड। त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम या फिर नागालैंड। तो संघाई त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? डांसिंग डियर भी कहते हैं, संघाई हिरण का नाम है। इस राज्य में जो हिरण है उसको वो हिरण एक बड़े नेशनल पार्क में, तैरते हुए नेशनल पार्क के अंदर रहता है, जिसका नाम है केबुल लामजा नेशनल पार्क। इसी राज्य में एक झील पाई जाती है जिसका नाम है लोकटक झील। और the right answer is Manipur. ठीक, सबका आंसर सही, मणिपुर द राइट आंसर। एक और इंटरेस्टिंग चीज है यहाँ पे जो आपको याद रहनी चाहिए कि भैया यहाँ पे जो त्रिपुरा है वो तीन जगह से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। तो कभी पूछ लिया जाए कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है, तो वो त्रिपुरा है। ठीक है, मिजोरम से मैं आपको बता चुका हूं, मिजोरम को क्या कहते हैं? The land of rolling hills. Nagaland से क्वेश्चन बनता है कि नागालैंड का एक त्योहार है जिसे फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल कहते हैं। क्या कहते हैं? फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल, त्योहारों का त्योहार। नागालैंड में मनाए जाने वाला ऐसा कौन सा त्योहार है जिसे फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल या फिर त्योहारों का त्योहार कहा जाता है? तो राइट आंसर बनेगा हॉर्नबिल त्योहार। क्या होगा? Hornbill festival. This is the right answer.
ठीक है, हाँ, जहां की मैरी कॉम मीराबाई चानू है, बहुत बढ़िया। <laughs> सब पता है बच्चों को। भारत और इस देश ने फरवरी 2021 में शहतूत बांध बनाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। भारत ने बहुत पैसा लगाया इस देश देश में, बहुत पैसा। कभी डैम बनवा रहे हैं, कभी पोर्ट बनवा रहे हैं, कभी इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसा खर्च कर रहे हैं। यहाँ के राष्ट्रपति थे अशरफ गनी, अब तो पता चल गया होगा। लेकिन समस्या क्या हुई? आतंकवाद। किसी भी देश में आतंकवाद किसी भी रूप में हो, वो आतंकवाद ही रहता है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने एक बार जब बच्चों पे शूटिंग हुई तो कहा था कि हमें डिफरेंस नहीं करना है अच्छे आतंकवाद और बुरे आतंकवाद में। हमें ये नहीं देखना है कि अगर कोई आतंकवाद पड़ोसी हमारे सपोर्ट से पड़ोसी देश में हो रहा है तो वो अच्छा आतंकवाद है, और जब वही आतंकवादी हमारे देश पे आक्रमण करे तो बुरा आतंकवाद है। तो आतंकवादी आतंकवादी रहता है, वो किसी भी रूप में हो, समझ रहे? And the right answer is Afghanistan. Afghanistan में ही शहतूत बांध बनाया गया था, राष्ट्रपति अशरफ गनी थे, उन्हें हटा दिया है, अब तालिबान ने कब्जा कर लिया है इस पे। तो आपको ये चीज अफगानिस्तान के बारे में याद रखना है। अफगानिस्तान में हिंदू कुश की पहाड़ियां और हिंदू कुश की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी आपको बतानी है। क्या बतानी है? हिंदू कुश की पहाड़ी, इसकी सबसे ऊंची चोटी, हिंदू कुश की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? परसों बताया था मैंने, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? याद तो तुम्हें आना चाहिए, अगर नहीं आ रहा है तो। Highest peak of Hindu Hindu Kush. Nirmal Kumar, good evening भैया। किसी ने नहीं बताया। आशीष भूल गए तुम? कमेंट करो फटाफट। पाकिस्तान की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो इसका हो जाएगा के टू गॉडविन ऑस्टिन। ये जो है पीओके के क्षेत्र में शायद, हाँ पीओके के क्षेत्र में आती है। बिल्कुल सही, Tirich Mir is the right answer, बहुत बढ़िया, Tirich Mir is the right answer. किसने सबसे पहले आंसर दिया था? ये ये आंसर दिया है याशमीन ने, very good, keep it up. Nirmal कह रहे हैं सर आपकी आवाज बहुत धीमी आ रही है, ऐसा है क्या भाई? आवाज धीमी आ रही है क्या मेरी? ऐसा होना तो नहीं चाहिए।
आगे चलें क्वेश्चन नंबर, संयुक्त राष्ट्र का प्रमुख न्यायिक अंग जुडिशियल ऑर्गन कहां पर स्थित है? क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र का जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है आईसीजे, इसके न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? यह क्वेश्चन पूछा गया था। The Hague is the right answer. अब मैंने क्या पूछा है कि कितना कार्यकाल होता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के न्यायाधीशों का, तो आपको याद रखना है इनका जो कार्यकाल होता है आईसीजे, इनके जो न्यायाधीश होते हैं इनका जो कार्यकाल होता है ये नौ वर्ष का होता है, नाइन इयर्स का। समझ गए? पंद्रह जज होते हैं, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला, वियना में किसी का हेडक्वार्टर है? वियना में बताओ, ये वियना में किसी का हेडक्वार्टर है तो IAEA, international atomic energy association, इसका हेडक्वार्टर वियना में है। जिनेवा में सभी का हेडक्वार्टर है, डब्ल्यू एच ओ का है, I L O का है, डब्ल्यू टी ओ का है, मोस्टली हेडक्वार्टर कहां पर है? जिनेवा में है। और न्यूयॉर्क में, वॉशिंगटन न्यूयॉर्क में यूएनओ का ही हेडक्वार्टर है और यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है, यूनेस्को का, sorry UNICEF, UNICEF not UNESCO. समस्थानिक शब्द का अर्थ क्या है? What is the meaning of isotopes? तो one H one, one H two, one H three, ये सब आइसोटॉप्स हैं। हाँ, जिनेवा में बहुत सारे का है। निर्मल कह रहे हैं कि सर ये बताइए इसका जो है वो कब तक आएगा रिजल्ट? यार रिजल्ट कैसे पता चलेगा, अभी तो कुछ नहीं, कोई डेट नहीं है, बस चल रहा है, ऐसे ही चलता रहता है। झुंझुना होता है ना, बच्चों को झुंझुना दे देते हैं, फिर वो खेलते रहते हैं, खेलते रहते हैं, खेलते हैं, जब टूट जाता है फिर नया झुंझुना दे देते हैं, खेलते रहते हैं बच्चे। ऐसे ही चल रहा है। सरकार झुंझुना दे देती है, फ्री करा देती है, फिर रोक दिया, आप तीन चार साल बाद फिर देखेंगे मेंस हो रहा है, ऐसे ही चलता है।
तो समस्थानिक शब्द का अभिप्राय क्या है? Element with the same atomic number but different atomic mass is the right answer. पहला आंसर सही है। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के नेतृत्व हेतु चयन किए जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? सुभाष चंद्र बोस, स्वामी विवेकानंद, जवाहरलाल नेहरू और मानवेंद्र नाथ रॉय। एलिमिनेट करोगे तो आंसर बन जाएगा। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल, रूस का क्षेत्र जहां पर बहुत ज्यादा, जहां से कहते हैं कि यहीं से कम्युनिस्ट पार्टी का उदय हुआ। गुड इवनिंग भाई क्रिएटिव माइंड, कैसे हो? तो the right answer is M N Roy, Manvendra Nath Roy is the right answer. M N Roy यही जो है वो कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के नेतृत्व हेतु चयन किए जाने वाले पहले भारतीय थे। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है द इंडियन स्ट्रगल। स्वामी विवेकानंद के द्वारा लिखी गई किताब का नाम बताइए। कोई किताब, कोई बुक जो स्वामी विवेकानंद ने लिखी है। जवाहरलाल नेहरू की किताब का नाम सबको पता है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया। जब आप स्वामी विवेकानंद जी की किताब का नाम बताइए। स्वामी विवेकानंद ने बेलूर मठ की स्थापना की थी, आपको पता है, और रामकृष्ण परमहंस मिशन की स्थापना भी स्वामी विवेकानंद ने ही की थी। और स्वामी विवेकानंद का एक स्टेटमेंट है, ध्यान से सुनना। स्टेटमेंट ये है कि भारत का जो, अ, पढ़ा लिखा और संपन्न जो छे, जो, जो लोग हैं वो आ, वो जो क्रांतिकारियों को लेकर या जो स्वतंत्रता आंदोलन लेकर है उनको लेकर उनकी आत्मा मर चुकी है। एग्जैक्टली तो स्टेटमेंट मुझे नहीं पता, लेकिन उसका सार यही था कि जो भी पढ़े लिखे लोग हैं, बड़े लोग हैं, जो स-, जो संपन्न लोग हैं, उनकी आत्मा एक तरीके से मर चुकी है अंग्रेजी सरकार को लेकर, है ना। निर्मल कुमार कह रहे हैं एज निकली जा रही है, कोई एग्जाम का आता पता नहीं है, क्या करें। निर्मल, हाँ, जहां पे आप हैं वहीं पे हम भी हैं, है ना। तो कुछ कर्म योगी, अच्छा गुड इवनिंग भैया रोहित सेन जी। तो ये है मानवेंद्र नाथ रॉय, इनका एक ऑर्गेनाइजेशन था जिसका नाम था युगांतर, इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में जुड़े हुए थे और ये Russia and China communist party के जो है वो अध्यक्ष बने थे। भारतीय संसद द्वारा आरटीआई, राइट टू इंफॉर्मेशन, दो हैं भैया, एक आरटीई है, बहुत सारे बच्चे इसी में कंफ्यूज रहते हैं। ये राइट टू एजुकेशन है, एक आरटीआई है, ये राइट टू इंफॉर्मेशन है। दोनों लगभग आसपास आसपास ही इनको <clears throat> पारित किया गया था।
देखो सब लड़के लिख रहे हैं, वहीं पे हम भी हैं, सब सेम ही हैं। तो अगर हम बात करें भारतीय संसद द्वारा आरटीआई अधिनियम कब पारित किया गया, तो आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन 2005 में पारित किया गया था। और कब पारित किया गया था? मई 2005 में। और अगर हम बात करें आरटीई की राइट टू एजुकेशन, तो 86 अमेंडमेंट 2002 में पारित किया गया। शिशु मृत्यु दर क्या दर्शाती है? शिशु मृत्यु दर क्या होती है? 1000 बच्चे अगर पैदा हुए तो उन 1000 बच्चों में कितने बच्चों की मृत्यु हो गई है, ये शिशु मृत्यु दर है। लेकिन आंसर में कुछ और स्पेसिफिक बताना है आपको कि जो 1000 बच्चों में कितने बच्चों की मृत्यु कितने वर्ष के पहले हो जाए कि वो शिशु मृत्यु दर में आ जाए। इंटरेस्टिंग चीज ये कि शिशु मृत्यु दर में सबसे ज्यादा जो है, सबसे कम जो मृत्यु दर है वो यूएसए की है, और भारत में सबसे ज्यादा जो मृत्यु दर है वो मध्य प्रदेश की है, फिर यूपी की है, फिर असम की है। ये राज्य टॉप पर है, मतलब सबसे ज्यादा बच्चे यहां मरते हैं पैदा होने के एक साल के अंदर, एक वर्ष से कम है। उस विशेष वर्ग में वर्ष में पैदा हुए 1000 जीवित बच्चों में से एक वर्ष से कम आयु में मरने वाले बच्चों की संख्या का अनुपात जो होता है उसे हम मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर कहते हैं। और इसमें भारत का जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है वो है 28.3। 1000 बच्चों में पूरे इंडिया में 28.3 बच्चों की डेथ हो जाती है। इसे कम किया जा सकता है, इसे बहुत काम किया जा सकता है, खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को कम आइडिया होता है, कम वहां पर हेल्थ फैसिलिटी है। ठीक है, अगर हम बात करें स्टेट वाइज तो सबसे खतरनाक है बावन इन्फेंट डेथ रेट जो कि मध्य प्रदेश का है। इसके अलावा जो है अदर रीजन भी हाई मोर्टेलिटी रेट है जिसमें उत्तर प्रदेश आता है और असम भी आता है। निम्नलिखित में से कौन सा गुंबद जैसी संरचना वाले जल निकासी पैटर्न को निरूपित करता है? जयराम जी की भैया नवीन भटनागर जी कैसे हैं? यार लाइक नहीं कर रहे हो तुम लोग, लाइक वहीं पे वहीं रहते हैं और पढ़ते रहते हो, देखते रहते हो, लाइक नहीं करते हो, ये बहुत खराब आदत है। निम्नलिखित में से कौन सा गुंबद जैसी संरचना वाले जल निकासी पैटर्न को निरूपित करता है? आयताकार, वृक्षनुमा, त्रिज्यीय और जालीनुमा। लाइक कर दिया, चलो बहुत बढ़िया, धन्यवाद। <laughs> देखो इस तरीके की संरचना आपको दिखाई दे रही है, ये देखो ये संरचना है, अपने आप ही आंसर मिल जाएगा, radial is the right answer. सबसे पहले होता है डेंड्रिक। डेंड्रिक क्या होता है? नदी निकली और नदी की बहुत सारी श्रृंखलाएं बनती चली गई, ये डेंड्रिक है। अब डेंड्रिक कब बनती है? जब जो मैदान है वो एकदम समतल टाइप का होता है तो डेंड्रिक बनने स्टार्ट हो जाती है, कहीं से भी निकल रही है, कहीं भी जा रही है, बिहार का क्षेत्र है एकदम समतल समतल, उसमें डेंड्रिक बनती है। रेक्टेंगुलर, ये रेक्टेंगुलर है, थोड़ा सा स्लोप रहता है इसमें, तो इसमें क्या होता है कि रेक्टेंगुलर टाइप की नदी निकलती है, ऐसे जा रही है फिर ऐसे मुड़ जाएगी फिर ऐसे जाएगी, तो इसे क्या कहते हैं? रेक्टेंगुलर। तीसरा होता है रेडियल, पहाड़ी क्षेत्रों में जो पानी का बहाव है बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा बहाव वाली वाले उसमें बनती है और बहुत ज्यादा गहरी नहीं होती है ये नदी। ये नदी गहरी रहेगी, ये नदी गहरी रहेगी, ये नदी गहरी नहीं होती क्योंकि इसमें बहाव बहुत ज्यादा तेज होने के कारण पानी ज्यादा रुकता नहीं है और वो गहरी नहीं होती, तो ये रेडियल में आ जाती है। रेडियल का मतलब क्या है? पहाड़ है, पहाड़ से नदी आ रही है, रेडियल हो गया। ट्रेल क्या होता है? ट्रेल का मतलब है कि रिज टाइप की होती है, सीधे सीधे आप जा रहे हैं, ये नदी बनती गई फिर उससे दूसरी जुड़ गई, दूसरी से तीसरी जुड़ गई, इसको ट्रेल कहते हैं। तो ये चार प्रकार की नदियों के टाइप होते हैं जो बनती है। चीन ने अपने कृत्रिम सूरज से इनमें से किस तकनीकी का उपयोग किया है? ntpc का रिजल्ट तुम्हारा आ जाएगा निर्मल, तुम टेंशन ना लो, समझ गए? तुम ये सोचो कि मेंस में जब तुम पेपर देने जाओगे तो क्या पढ़ो कि अच्छे से अच्छा पेपर हो, समझ गए? पानीपत से जुड़े हैं भाई भटनागर जी, बताओ भाई चीन से क्या क्या याद कर सकते हो? चीन से याद कर सकते हो कि विश्व में सबसे बड़ी जनसंख्या चीन की है, कम्युनिस्ट पार्टी है, सिंगल पार्टी सिस्टम है, यहाँ का राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस है, यहाँ का राष्ट्रीय पशु वाइट, अ, अ, क्या कहते हैं पांडा है, वाइट पांडा। इसके अलावा सबसे एशिया की सबसे बड़ी नदी कहाँ पे बहती है? चीन में बहती है। क्या नाम है? यांगतेज नदी। यहाँ पे एक पीली नदी भी होती है जिसका नाम है योंगहों, उसे क्या कहते हैं? यहाँ की पीली नदी। तो कुछ चीजें हैं जो आप पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं चीन के बारे में। और चीन ने नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया को अपनाते हुए एक सूर्य बनाया था, लेकिन इंटरेस्टिंग चीज चांद भी बनाया है और चांद 2023 तक ऑपरेशनल हो जाएगा। और इंटरेस्टिंग चीज ये है कि जो ओरिजिनल चांद है उससे ज्यादा तेज चमकेगा, समझ रहे हो? तो पूरा पूरा शहर चमचमाएगा एकदम आर्टिफिशियल चांद से। सूर्य जब बनाया तो सूर्य को केवल 10 से 15 मिनट ही कंट्रोल कर पाया, उसके बाद इन्हें बंद करना पड़ा क्योंकि उसने इतनी ऊर्जा बनाई थी। आपको पता है कितना बड़ा सूर्य बनाया था? इतना बड़ा। इतने बड़े सूर्य को ये केवल 10 से 15 मिनट ही कंट्रोल कर पाया। आप सोचिए अगर आप असली में सूर्य होता तो कितनी एनर्जी होती है उसकी। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 22, अम्ल और उस पदार्थ जिसमें वह पाया जाता है इनमें से कौन सा युग्म सुलेमित नहीं है? रॉन्ग मैच बताना है। आंसर दीजिए फटाक से, मैं एक मिनट में आया।
आ गया, क्या आंसर आ रहा है भाई? एसिटिक में सिरका होता है, बिल्कुल सही है। लैक्टिक में दही होता है, बिल्कुल सही है। एस्कॉर्बिक में इमली होती है, गलत है, यही गलत हो गया। इमली तो, इमली में तो कौन सा होता है? टार्ट्रिक एसिड होता है। ऑक्सैलिक पालक बिल्कुल सही है, राइट रंग कौन सा यही हो गया। इमली में कौन सा एसिड होता है? टार्ट्रिक एसिड होता है, टार्ट्रिक अम्ल होता है। और एस्कॉर्बिक एसिड किसमें होता है? तो एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी होता है। अब आइडिया लगा लो, आंवला में एस्कॉर्बिक एसिड होगा। भारत में स्थित यूनेस्को को विश्व धरोहर स्थलों और उनके समावेश के किस वर्ष में गलत युग्म को आपको पहचान करना है कि दिल्ली के लाल किला को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज, हेरिटेज में 2007 में शामिल किया गया था, सांची का स्तूपा 1988 में, और फतेहपुर सीकरी 1986 में, और आगरा किला 1983 में। ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, देखते कौन आंसर देता है। तेईस का बी आ रहा है, आशीष ने बी दिया है, ड्रीम SSC ने बी दिया है, सुरसुरी स्किप कर रहे हैं, निर्मल ने कविता ए दे रही है, निर्मल कुमार चौथा आंसर दे रहे हैं। हाँ ये मुश्किल क्वेश्चन है Yasmin. So the right answer is 1988, ये सही आंसर है। सांची का स्तूपा 1988 में इंक्लूड नहीं किया गया था, बल्कि 1989 में इंक्लूड किया गया था, 1989 में इंक्लूड किया गया था, यही गड़बड़ है। तो सांची स्तूपा 1989 में वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल हुआ था। Is the living proof of India architectural history. Sanchi Stupa is one of the India's primary Buddhist site and contain some of the oldest stone structure in the country. दिए गए विकल्पों में तीन एक तरह से संगत है और चौथा एक अलग तरीके से है, तो आपको उस विकल्प को, को बताना है जो अलग है।
डिफरेंट खोज कर देना है। देखो तुक्का लगा रहे हैं फिर भी सही कर देना है, वाह, ऐसे बच्चे तो चाहिए होनहार, तुक्का लगाने वाले। टोटल साइज 40 है, सही है, वेरी गुड। बताओ, मकर रेखा ये भी समझ में आती है, कर्क रेखा ये भी समझ में आती है, भूमध्य रेखा ये भी समझ में आती है, ये नहीं समझ में आती है तीसरी वाली, क्योंकि ये तो टाइम वाली रेखा है, समझ रहे हो? हाँ, रिसेंटली एडेड is Dholavira, तो ये जो है वो एकदम अलग है, ये तो टाइम वाली रेखा होगी, तो तीसरा रॉन्ग हो जाएगा। इनमें से किस संघ के सदस्य मुक्त जीवित जीने वाले समुद्री जीव होते हैं? यही तुम्हारा हिंट है। अब सोचो कि इनमें से कौन से समुद्री जीव हैं, तो दो ऑप्शन तो ऐसे हट जाते हैं। ऑर्थोपोडा सारे समुद्री जीव नहीं होते, इंसेक्ट आ जाते हैं इसमें। नेमेटोडा भी वैसे ही हो गया, ये भी हटा दो। बचा क्या, या तो मोलास्का होगा या फिर एक्नोडर्मेटा होगा, यही दोनों होंगे। अब वो क्या कह रहा है कि मुक्त जीवन जीने वाले विशिष्ट समुद्री जीव, तो मुक्त जीवन जीने वाले विश्व समुद्री जीव जो है वो एक्नोडर्मेटा बनेगा। राइट आंसर कौन सा बनेगा? पहला वाला। अब इसमें कौन कौन से जीव आते हैं? एक तो स्टारफिश आती है। स्टारफिश की खासियत क्या है पता है? इसकी एक हिस्सा काट दोगे ना, इसका एक पैर काट दोगे दोबारा से उगाएगा। <laughs> ये इसकी खासियत है। यहाँ से इसका एक पैर काट दोगे दोबारा से उगाएगा, तो यही इसकी खासियत है। इसके अलावा वीवियन पार्क हो गए, बाकी सभी चीजें हो गई, है ना। कौन कौन से आते हैं इसमें? कुकम्बर्स आ जाते हैं, स्टारफिश आ जाती है, अर्चिन्स आ जाते हैं, सैंड डॉलर्स आ जाते हैं, बहुत सारे जीव आते हैं एक्नोडर्मेटा में। निम्नलिखित में से कौन सा असंगठित क्षेत्र का एक उदाहरण है? अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, कोई संगठन नहीं है, संगठन तो अब क्या बनने लगे हैं। तो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, पुलिस, सरकारी नौकरी, बैंक या फिर खेती। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन, एकदम आसान। खेती आंसर सही हो जाएगा। असंगठित क्षेत्र का उदाहरण कौन सा हो जाएगा? खेती। ये असंगठित क्षेत्र का उदाहरण है। भारतीय रक्षा मंत्रालय के द्वारा रफेल विमान इनमें से किस देश से खरीदा गया? ये आसान क्वेश्चन है। रफेल विमान किस देश से खरीदा गया था? इजराइल से। कंपनी का नाम क्या था? The salt aviation, है ना, फ्रांस की कंपनी थी the salt aviation. और जो बनाया गया था वो कौन है भाई? रफाले है।
France is the right answer, France is the right answer. समझ गए, आगे चलें। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये जो ए के फोर्टी सेवन है ये कहाँ पे बनी है? रशिया में। ए के फोर्टी सेवन जो है मुख्य रूप से रशिया मेड है, रशियन मेड है। बाद में बहुत सारे देश बनाने लगे। जिनेवा में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई? भारत में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई? ये क्वेश्चन ये बन जाता है। वर्तमान में मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का नाम क्या है? एच एल दत्तू है, ये क्वेश्चन बन सकता है। अभी बदल चुके हैं, पहले थे एच एल दत्तू, अब तो नए हो गए हैं अरुण मिश्रा, वो मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं अभी। क्या बनेगा भाई इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स? ये थोड़ा क्वेश्चन गड़बड़ लग रहा था मुझे। इसका आंसर जो दिया है वो भी अजीब सा ही है, 24 दिसंबर 2003 आंसर दिया है, तो ये थोड़ा सा मुझे इलॉजिकल लग रहा था, लेकिन फिर भी देख लेना इसको। तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन उन्नीस सौ तिरानवे में इसका निर्माण हुआ था और वर्तमान में इसके पहले एग्जीक्यूटिव रंगनाथ मिश्रा हैं और वर्तमान में इसके जो एग्जीक्यूटिव हैं वो आपको बता दिया मैंने, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ही है ना, हाँ ठीक है। पश्चिम बंगाल में स्थित सुंदरबन किस प्रकार के वनों का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है? तो पश्चिम बंगाल में स्थित किस प्रकार के वन इनका एक उदाहरण है? मैंग्रोव वन। देखो पश्चिम बंगाल के जो सुंदरबन है वो सारे के सारे डेल्टा वाले वन हैं, डेल्टा ही वन कह सकते हैं उन्हें, और इनकी जड़ें हमेशा पानी में डूबी रहती हैं, बहुत घने होते हैं, कटीले होते हैं और पानी में हमेशा जड़ें डूबी रहती हैं। ऐसे वनों को का नाम क्या है? मैंग्रोव वन। उष्णकटिबंधीय सदाबहार जो वन है ये अमेजन का क्षेत्र है या फिर जो ब्राजील का क्षेत्र है, खासकर अमेजन के बरसती वन जो होते हैं वो कौन से हैं? वो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है। इतने सघन होते हैं ये कि सोचिए सूर्य की किरणें भी नीचे नहीं पहुँच पाती हैं। नीचे के जो जीव बन रहे हैं ना, ये इतने असंख्य होते हैं कि तुम अंदर चले जाओगे, अंदर ही खप जाओगे, खप पिप जाओगे, पूरा हड्डी हड्डी बचेगी। इतना ज्यादा यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी होती है, बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी रहती है। और ये कहा जाता है कि फेफड़े भी कहे जाते हैं पृथ्वी के। क्वेश्चन नंबर 30, राष्ट्रों का राष्ट्रमंडल जिसे सामान्यतः राष्ट्रमंडल के रूप में जाना जाता है वह एक क्या है? राजनीतिक संघ है, आर्थिक संघ है, सामाजिक संघ है, मानवाधिकार संघ है। देखो कॉमनवेल्थ क्या है?
ब्रिटेन की अनुवाई में, ब्रिटेन की अगुवाई में बहुत सारे देशों ने एक संघ बनाया। ये क्यों बनाया गया आपको पता है कि ब्रिटेन साम्राज्यवादी नीति पे चलता है, है ना, सामंतवादी नीति पे चलता है। एक ऐसी नीति जिसमें किसी व्यक्ति को नौकर बनाओ और खुद राजा बन जाओ, तो ब्रिटेन चाहता है हम खुद राजा बन जाएँ और नौकर को कोई अधिकार ना रहे, कुछ ऐसी नीति पे चलता है। और इसकी जस्ट अपोजिट जो नीति है वो कम्युनिज्म आता है, जो जिसका निर्माण अलग-अलग देशों में, रूस, रूस में, चाइना में हुआ। तो ये जस्ट अपोजिट नीतियां थी, इसीलिए ब्रिटेन बहुत ज्यादा चिढ़ता था <laughs> क्योंकि सिस्टम ही अलग हो गया। Political union is the right answer, ठीक है। तो Commonwealth of Nation is a voluntary association of 54 sovereign state, most of them are British colony और और डिपेंडेंसी और those colony known as the British Commonwealth. The original members were the United Kingdom, Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Irish Free State and, and Newfoundland. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का निर्माण 1885 में। निर्मल कह रहे सर आपके पढ़ाने से बहुत फायदा हुआ था ntpc में। अरे इस बार ही फायदा होगी, तुम देखो cbt 2 में भी फायदा होगा। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयबजी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले, अ, यूरोपीय अध्यक्ष जो थे वो थे जॉर्ज यूल। इलाहाबाद अधिवेशन 1888। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सबसे पहली बार, अ, वंदे मातरम गाया गया था? तो 1896 याद रखना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सबसे पहले गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया? तो 1901 के अधिवेशन में पार्टिसिपेट किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में, आ, जो है वो नरम दल और गरम दल अलग हो गए थे? 1907। 1911 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे पहली बार जनगण मन गाया गया। हिंदू मुस-, हिंदू और सॉरी, अ, कांग्रेस और मुस्लिम लीग साथ साथ लखनऊ पैक्ट 1916 में आए थे, है ना। असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था। और सबसे पहली बार मुस्लिम, अ, महिला अध्यक्ष बनी थी 1917 में एनी बेसेंट और 1925 में सरोजनी नायडू। तो इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन इससे बनते हैं, थोड़े थोड़े आपको याद कर लो, ज्यादा याद ना करो तो। एमसीबी का पूर्ण रूप क्या होता है? What is the full form of MCB?
बताइए। Miniature current breaker, miniature circuit breaker, miniature circuit breaker is the right answer. Question number 23, Idukki जल विद्युत परियोजना इनमें से किस नदी पर बनाई गई थी? इडुक्की जल विद्युत परियोजना, Idukki hydro electric project has been constructed on which of the following river? Ganga, Kosi, Periyar या फिर ताप्ती। गंगा, कोसी, पेरियार या फिर ताप्ती। क्या आंसर बन जाएगा भाई? इडुक्की जल विद्युत परियोजना परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? तो राइट आंसर बनेगा पेरियार नदी पर। कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं, बिहार का शोक कहते हैं। ताप्ती नदी। क्वेश्चन नंबर 34, इनमें से कौन सा युग्म घास के घास के मैदान से सुलेमित नहीं है? Central Asia steppe, Argentina prairie, Australia downs और साउथ अफ्रीका वेल्ड। बताओ भाई क्या आंसर बनेगा? The right answer is Argentina prairie, Central Asia steppe सही है, ऑस्ट्रेलिया डाउन सही है, यही लग रहा है प्रेरी वाला, अर्जेंटीना वाला, ये गलत है। प्रेरी नॉर्थ अमेरिका में है, बिल्कुल सही है। तो प्रेरी जो है वो नॉर्थ अमेरिका के घास के मैदानों को कहते हैं। पंपास जो है वो साउथ अमेरिका के घास के मैदानों को कहते हैं, और अर्जेंटीना और उरुग्वे में भी पंपास के घास के मैदान है। डाउन्स ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान है, सही है। सवाना अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदानों को कहा जाता है। सेल्विस साउथ अमेरिका, स्टेपी यूरोप और नॉर्थ ईस्ट एशिया के घास के मैदान है। टाइगा यूरोप और एशिया, वेल्ड साउथ अफ्रीका, लियानोस जो है वो वेनेजुएला और पुस्तास जो है वो हंगरी के साउथ के घास के मैदानों को कहा जाता है। ठीक है भाई, उसका नाम बताइए जिसने भारत में आधुनिक शिक्षा के संवर्धन में राजा राममोहन राय की मदद की। मैंने अभी आपको बताया था जस्ट कुछ देर पहले, राजा राममोहन राय ने एक कॉलेज की स्थापना की थी, द हिंदू कॉलेज, और ये बहुत ही फेमस कॉलेज था, इसलिए भी फेमस था। द हिंदू कॉलेज में दो भाषाओं को पढ़ाई पढ़ाना शुरू किया गया, एक तो था हिंदी और एक था बंगाली। दो भाषाएं बहुत इंपॉर्टेंट थी। अब हुआ क्या, आप सब लोगों को पता है कि बंगाल को कहा जाता है क्रांतिकारियों का गढ़। जितने भी बड़े-बड़े क्रांतिकारी भारत में स्वतंत्रता संग्राम को लेकर लड़ रहे थे, उनका एक गढ़, उनका जो एक घर था वो बंगाल था। और बंगाल में जो बंगाली भाषा है उसके जो लेख हैं, उनके जो प्रचार, उनका पूरे दुनिया में होना था, पूरे भारत में होना था। तो बंगाली भाषा में लिखे गए बड़े अच्छे-अच्छे जो भाषण थे, उनके जो लेख थे, उनका प्रचार प्रसार पूरे इंडिया में करने के लिए एक ऐसा संस्थान, एक बड़ी नींव बना और वो था द हिंदू कॉलेज। राजा राममोहन राय ने एक व्यक्ति के साथ में जिसका नाम था डेविड हैरी, क्या नाम था? David Hare. David Hare के साथ में मिलकर, ये है डेविड हैरी, आप जाओगे कभी तो यहाँ पे आपको इसकी इनकी स्टैच्यू मिलेगी। उन्नीस सौ अठारह सौ सत्रह, जनवरी बीस अठारह सौ सत्रह में द हिंदू कॉलेज की स्थापना की। इसके फाउंडर में सबसे पहले राजा राममोहन राय और राधाकांत देव, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, राधाकांत देव और राजा राममोहन राय ने मुख्य रूप से इसकी स्थापना की, लेकिन इसमें डेविड हैरी भी थे जिन्होंने इसमें उनका सहयोग किया। He helped in founding the Hindu College which was later known as the Presidency College. इसको बाद में क्या कह दिया गया? Presidency College. He was instrumental in setting up the school board society which printed and published text book in English and Bengali. The society contributed to the following the Bengal Renaissance. Bengal पुनर्जागरण में बड़ा इसका योगदान रहा। ठीक है, ये वो हिंदू कॉलेज नहीं है, ये दूसरा हिंदू कॉलेज है, प्रेसिडेंसी कॉलेज है बंगाल में, गवर्नमेंट ऑफ बंगाल में इसका वो आता है। सरकारी आयोग की स्थापना अठारह सौ तिरासी में किस प्रयोजन के हेतु हुई थी? एक होती है इंटर स्टेट काउंसिल, नहीं इसे कहते हैं डेवलपमेंट काउंसिल, विकास परिषद।
तो डेवलपमेंट काउंसिल कह लो या फिर विकास परिषद कह लो, इसका निर्माण सरकारिया आयोग की सिफारिशों पे ही हुआ था और ये केंद्र और राज्य सरकार के बीच में संबंध और शक्ति के संतुलन की जांच करने और परिवर्तन का सुझाव देने के लिए बनाया गया था। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखना कि भारत में सेंटर के पास में स्टेट से ज्यादा शक्तियां हैं, ठीक है। अगर कोई स्टेट अगर चाहे कि सेंट्रल से भिड़ जाए तो पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है, क्योंकि स्टेट के पास शक्तियां बहुत ज्यादा है। समझ रहे हो, समझ रहे हो? कोई राज्य है, किसी राज्य में पहले तो सीबीआई वाला सिस्टम था, लेकिन कुछ राज्यों ने एक नई चाल चल दी। <laughs> तो पहले क्या होता था कि किसी राज्य में कुछ भी दिक्कत होगी तो उसके पीछे सीबीआई चली जाती थी। इवन सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि सीबीआई जो है वो एक तोते की तरह है, वो वही बोलता है जो उसका मालिक कहता है, तो सीबीआई का कोई रिलेवेंस रहा नहीं। अभी कुछ दिन पहले भी जब आपको सुना होगा कि एक गांव, एक जगह पे किसानों पर गाड़ी चढ़ा दी गई थी, तब भी सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी आई थी कि सीबीआई की कार्यप्रणाली के बारे में आपको भी पता और हमको भी पता है। मतलब सुप्रीम कोर्ट ये कहना चाह रहा है कि सीबीआई कैसे कार्य करता है इसके बारे में सबको पता है। लेकिन हुआ क्या कि राज्यों ने सीबीआई को क्या कर दिया, उनसे वो कंसेंट वापस ले लिया जिसके द्वारा वो किसी भी राज्य में जाके बिना रोक टोक के जांच कर सकते थे। अब क्या हुआ, अब ये हुआ है कि अगर सीबीआई को किसी राज्य में किसी भी अधिकारी की जांच करनी है तो पहले स्टेट से आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, जो मिलेगी नहीं। तो ऐसे बहुत सारे राज्यों ने किया, जैसे बंगाल भी एक है, महाराष्ट्र भी एक है, बहुत सारे राज्य हैं ऐसे, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, और भी संस्थाएं हैं, इनकम टैक्स है, ईडी है, नारकोटिक्स है। तो महाराष्ट्र में नार्को नारकोटिक्स कैसे बवाल मचाए हुए आप देख सकते हो। तो ये कुछ ऐसे ही जो शक्ति का संतुलन है बनाए रखने के लिए किया गया था। निम्नलिखित में से किस संशोधन ने पंचायत को वित्तीय अधिकार प्रदान किए और स्थानीय सरकार को मजबूत बनाने में मदद की? जय महाकाल भाई, पता नहीं क्या लिख रहा है लड़का, इतनी बड़ी बड़ी बात। नहीं सर सीबीआई इतनी बुरी नहीं है। अच्छा ठीक है चलो। निम्नलिखित में से किस संशोधन ने पंचायतों को वित्तीय अधिकार प्रदान किए और स्थानीय सरकार को मजबूत बनाने में मदद की? तो आपको थ्री टायर सिस्टम आपको याद है, है ना? Three tier system, three tier system idea तो है कि नहीं है? होना चाहिए, अगर नहीं है तो।
पढ़ लेंगे तुम्हारा कमेंट अभी निकल गया पीछे। तो थ्री टायर सिस्टम या फिर पंचायती राज तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992 में आया था और इसी के द्वारा पंचायतों को वित्तीय अधिकार प्राप्त किए थे। ठीक है भाई, आगे चलें, अगला क्वेश्चन। हीराकुंड बाँध किस नदी पर बना हुआ? आसान क्वेश्चन है ये तो। भैया अपनी सेहत का ख्याल रखें, सेहत बहुत जल्दी खराब हो रही है। क्या हो जाएगा? हीराकुंड बाँध किस नदी पर बना हुआ है? गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, महानदी या फिर Ganga? Mahanadi is the right answer, Orissa में है। तो ये टोटल थर्टी, थर्टी एट क्वेश्चन थे, थर्टी एट ही है, थर्टी फोर्टी क्वेश्चन नहीं है। तो अगर इस थर्टी एट क्वेश्चन में आपके बीस क्वेश्चन सही हैं तो ऑल ओके, और अगर दस से कम क्वेश्चन सही हैं तो ऑल इज नॉट ओके। तो ऑल इज वेल वाला सिस्टम है, सही है तो ऑल इज वेल, नहीं सही है तो ऑल इज नॉट वेल। ठीक है भाई मेरे, अनअकैडमी पर आज से जो बैच स्टार्ट हो रहा है सत्ताईस अक्टूबर से, for all SI and constable के लिए बैच स्टार्ट हो रहा है। सीईटी 2021 के लिए सारा का सिलेबस कवर करता है, इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको एजुकेटर मिलेंगे। इसके अलावा अनअकैडमी पर अभी जो ऑफर चल रहा है उसमें चार महीने एडिशनल मिलेंगे एक साल के सब्सक्रिप्शन पर, और आठ महीने एडिशनल मिलेंगे दो साल के सब्सक्रिप्शन पर। ठीक, अनअकैडमी पे चौबीस महीने का जो सब्सक्रिप्शन है वो सात हज़ार आठ सौ रुपये है। इसमें जो कोड है वो यूज करना है आपको योगेंद्र, सात है आठ सौ रुपये सेवन जीरो टू जीरो हो जाएगा अगर मेरा आप कोड यूज करेंगे योगेंद्र, इससे मिलेगा आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट। ठीक है, और यहां से तीन सौ पच्चीस रुपये घट के हो जाएंगे टू नाइनटी थ्री अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं। इसके अलावा अनअकैडमी पर अगर आपको कोई भी चीज ऐसी लगती है, इनअप्रोप्रिएट कंटेंट लगता है वीडियो में या कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप क्लेम कर सकते हैं, और जो सबसे पहले रिपोर्ट करेगा उसे प्राइज मिलेगा। इनअप्रोप्रिएट का मतलब जिससे आपकी भावनाएँ आहत होती है। ठीक है, अनअकैडमी पर जो भी, जो भी वीडियोस होते हैं उन्हें लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है भाई, तो लाइक शेयर शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो do like.
share and subscribe. ठीक है भाई, चलो तो आज के लिए इतना ही बहुत है। आज की क्लास को समाप्त करते हैं। रात वाली क्लास, इवनिंग वाली क्लास जो है आपकी, इवनिंग वाली क्लास 9:30 पीएम पर होगी एज यूजुअल टाइम पर, ठीक है, 9:30 पीएम पर। चलो बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें और खुश रहें।